अच्छा ये एडम को चुप करानी के लिए मेरे पास एक मस्त इलाज है एकदम एडम दे दूँ सची गाली ली देना हुझे लीगल सेपरेशन देंग इन दे वेस्ट काई येस वापस लें वापस लें सुने दरब क्या कह रहें हाँ जैहिन इन वेस्ट बड़ मैं ये कह रहा हर डर जैहिन जैहिन साहिल वाई और सारे पास को जैहिन सारे और प्रॉव जैहिन आपकी खेनल में मेरे फेंस बण गया इसलिए मन नहीं लगता है मुझे क्या कॉन्फिडेंस है वाई का सच्वालाजी आधाम भाई स्टाहिल भाई सब ठीक है ना इसलिए कुछ ज्यादा बल दिया था हम तो दिल पर नहीं लेंगे आप बताईए आप दिल पर कब लेंगे अब तो दिल में लेके होर चीज राखता हूं मेरा दिल में रहता है नहीं मुझे नहीं लगता आप कुछ दिल पर लेते हैं वीडियो में ने कुछ ऐसा ओव फिर डिलेट भी हो गया है मजाग से मैंने डाला था ठीक है से शिरियसली कुछ नहीं उसके लिए पड़ा है मेरा इसलिए मैं अभी आता भी नहीं कि भी उसके लिया तो आप साहिल भाई से पुछो मैंने उनको पूछ के चैनल भी बनाया और फिर में उसमें आखे बात किया तो कुछ लोगों ने वहां पर सब्सक्राइब कर लिया तो आप लोग बलते कि फेम के लिए आते इसलिए मुझ लगा यार मैं तो इसा बाचित करने के लिए जाता हूं लेकिन वह गलत तरीका से मुझे पैस्किया जा रहा है तो उसमें मौसुद ने डिरेट इस्ट्राइक मारा है ना चैनल में वह पूरा अपने अपने अपर लोग ना खुद बोल रही हो कि फिर मैंने हटा दिया फिर लाज्ट कॉलर है स्ट्राइक स्ट्राइक का खेल छोड़ो फ्री दिंकर साब आप क्या कहने आये हो इसके अलावा इसलाम पर क्या बात करोगे ये बताओ अब पहले बात तो आप सोब की हल चल पूछने के लिए आया है दूसरी बात है कि ऐसा कोई भी चीज मुझे गलत लागे इसलाम की मैं जो उसका दिफार ना कर सेकू तो चीज मैं गहराई से दिल में लूँगा ठीके और फिर मैं उसमें सोचूंगा तो इसे कुछ भी है ग ठीक तरीका से एक भी अभी तक समझ नहीं आए कि यह पक्का गलती आए यह चोटी मटी चीज जो भी होता है उसका अगर अच्छा प्री तिंकर दरा ये देखिए कि इसलाम की एक चार खूबियां बताओ जो वाकई हमें जो है सोचने पर मजबूर कर दें एक दो इसलाम की तो चार खूबिया आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ सबसे जो बेस्ट चार खूबिया है ना कि एक यूनिटी है सब मेजल के रहना सब भाई-भाई है और उसमें जो उसनीच का मुसला नहीं करना है पहले नियाना कि खूब दोल दो दियाा सबसे कॉन जी हैं सबसे पहले अदम में हम सब भाई-भाई हैं ए उसमें से क Bread लोग गलत पर सामे चले गए ईविली इस एक की रस्ता में उसके वजह से यहम प्रॉपिट को बैजा जय कई और उसमें से जो फाइनल प्रोफिट मुहम्मद शल्लालाव अने के बाद जितने लोग इसलाम में आ गए अभी सिरे वो ही भाई है और जितने अभी तो काये नहीं ओ भाई नहीं है अच्छा अच्छा आठ अरब में से दो अरब कितना फीसद बन गया असी फीसद सही तो बो तो इसका मतलब यह कॉलिटी है आपके क्यों को कोई जो है एटी परसंट लोग आपके भाई नहीं है तो यह इसलाम की कॉलिटी है कि यह जो शाइंटेस्ट है इन्होंने ऐसा कर दिया भाई कोई मुसलमान साइंटिस्ट कोई मुसल्मान मैथमेटेशन होने से इसलाम ने वो चीज़ दिये, ये साब इतनी होता है हाँ, आप ये कह सकते हैं कि मुसल्मानों का गोल्डन एरा था, वो इसलाम का गोल्डन एरा नहीं था अगर आज भी कोई सच्वाला जी अभी कोई एक स्ट्रीम में एक हवाला दे रहा था कि एक मौमिन डॉक्टर है उसने हार्ट सर्जरी कर दी नहीं लेकिन सच तो यह है कि यह इस्लाम कोई क्रेडिट मिलना चाहिए जितने साइंटिस बागरा हो रहा है अगर आप इस्लाम को यह क्रेडिट नहीं देते आप मुझे चोदोसु साल पुराना कोई सैंटिस का नम बताइए उससे पहला तो इंसियान लाखों सलता इस दुनिया में कि कोई एक खावजाज का नम बताई यह कोई एक रॉकेट का यह को एक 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 अटम बाम की नम बताई यह कुछ भी चोदोसु साल पहले की नामदार थे भी सबसे वड़े साइंटिस्ट नहीं मतलब जहां फाज जाते हो और हम बात को गुमा लेता है इसाए चुस्ट छर्ओ खोद्वालाथ स्टान पसे वज्ञाएं करते अटम पर फॉजब एक आई हम'Dार पर प कदम रिखा उस पहले तो हम्हारे आका इनामदार ने नामधार ने कदम रखा यह सबसे पहले बुराग पर जो है उड़ते हुए गए और उड़ते हुए आए सबसे पर सबसे परस्टर जो लाइट किस बीडे और उस्टे में भी जो बुराग पताए गाई हो भी लाइटिंग है और यह बहुत जवाब दे दूंग अगर मुझसे कोई बात कर रहे तो मारा नाम लेना फ्री तिंकर से बात कर रहे बताना या बाकी आप लोग बात करोगे मैं डिस्टाब नहीं करूंगा अली भाई ने जो पूचा है जले ठीक है आज में ये केए रहा हूँ जब से इस्लाम आया तब से इंसान को तरीका से चलने का खाने का पिने का एन इंस इंसानियत करने लगा एक से बिक्सित होते गया ठीक है सबसे पहले खूद को बैलेंस करना है तो इसलम का मकसद ही होई था इसनियत था अगर मैं गला थो तो 24 साल पुराना मुझे कोई साइंटिस का नाम बताओ कोई हवाई जा कोई भी आभिशकर बताओ मुझे सब थोड़ा चूपो जाओ सच्वाल जी कुछ कह रहे हैं जी सच्वाल जी आप अपनी बात जाएं जी मैं अपने सभी भाईयों सभी दोस्तों से विदा चाहता हूं काफी दीर हो गई तो आप लोग कंटिनू करें मैं इजादत चाहता हूं अच्छा लगा अच्छा लगा बहुत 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 शुक्रिया आपका अच्छा एक मिनिट सब रुख जाओ यार तो और उस दिन जो एक सलम का अधिल बाई को मैं जोड लिया हूँ अली भाई आप इनसे बात करिएगा बाकी लोग बीच में ना बोलें दो मिनट दीजिए बात हमें स्ट्रीम क्लोज करना यहां सीम क्लोस करना और कोई लोग ना जुड़े बाकी लोगों को next stream में मौका मिलेगा क्योंके 혼자 काफी जादा हो गया है भूग भी लग खाना भी बनाना भी है और खाना भी है तो बाकी सब लोग जो है शोहेवली साहब आप नेक्स टाइम जुड़ी आईएगा जी अली भाई आप बात कर सकते हैं आप पहले अपना पॉइंट दे दे मुझे ने वो पूछ रहे थे कि चौदासो साल पहले जो है वो कोई साहरां पहले कोई साइंटिस्ट था क्या ये पूछ रहे आपसे अधार आ रही है आरी है यह चौदासो साल पहले जो साइंस सांट ढूंडरे मुहमद ने कौन सी साइंसी तरियाफ्ट की पहले वह तो पूछ ले इंस वही तो मैं भी पूछा आपने आपने जहाज बनाने का पहला तो नहीं हो ना पूछ कि अधिकर में यह कितना भी एक्स मुसली में एक के तुम तुमारे साथ बात करने में में मेरा बराबर अच्छा लगता है बाकी तो यह सब दू-4 मिनिट में बाग चाहते तो तुम नराज मत हो ना उच्छो एक वीडियो की वजह से ठीक है उ कि लियर करना इच्छा है मैं कॉप से बात करना चाह रहा था लेकिन जोड़ने ही पाया तो आज जोड़ा इसलिए मैं वही कह रहा हूँ पहले अगर ऑची जोड़ा नहीं है लेकिन उसका जो बुनियाद इंसानियत का है ना इंसान को सही तरीका से चलना है प्रिना ओप मेरा सवाल क्या है सवाल यह है कि आगर एक बिल्डिंग का जो बनेर राख दोगे तो सजा कोई भी सकता हूँ पकवास कर रहे हैं मेरा सवाल क्या है मेरा सवाल क्या है मैंने भी सवाल कि अब पुछे जवाब किसी इसका दे रहे हो मेरा सवाल रूपीट करो सवाल कि अब आपने सवाल करो सवाल कि मुद्धे पर जवाब कर दीजिए कर दीजिए अभी आपने बोला कि जहाज भी बना गाड़ी भी बना यह सारी साइसी द्रियाफतें बाद में हुई है मैंने का इनमें से कोई सी एक साइसी द्रियाफता है जो मुहम्मद ने खुद दी किसी भी आदिश के दरूब नहीं तो इनसान को मतलब खुद को सुदरने में लागे थे तो फिर तुम्हें किस खुदते ने का है कि यह चो साल पहले या बच्चा पैदा होके कि हो कोई ची को यह किसी से भी पूछतों को कि 14 साल पहले कोई साइस तन दो बक्वास बात की तो यह मुझे इसा लगता है कोई एक मतलब आनपढ़ कोई समझ जाएगा इंसान तो इंसान का हिस्ट्री तो ददस अगे सार पूराना भी मिलता है लेकिन तब क्यों नहीं बना इस सबर करें आगे नहीं जाना उसे आगे नहीं बिल्कुल अब आते हैं जहाज किस सदी में बना और जहाज तो बहुत पहले से चल रहा था और जहाज का मैंने एक्जामपल दिया इन्हीं मैंने ट्रेन का हावाई जहाज का बताया तुमको ह्वाई जहाज की बात कर रहो हैं यहाज जहाज हो रहा है वागल हो गया है नेकल में 1905-1903 में बना होगा पहला जहाद होगा तो अभी दोसो साल भी नहीं हुआ मुझे मालूम नहीं कि मैं आंदर जासे बताया ओकी चलो बेतरी बेतरी यह जब सो सबस्वासो साल पहले जहाद बना उस वकद कितने मजब थे इस दुनिया में कि अभी इस समय जितना मजबेटी कितने ही थे उसके बाद कोई नया मजब आया नहीं कितने हैं कि अभी समय दुनिया में जितना है उतना ही अब हवाई जहास को बनाने के लिए जो फार्मूलाज और जो चीज़ें दी गई है वो इसलाम की किसी एक हदीस से जाहर कर सकते हैं कि अधिस कुरान में नहीं है वो चीज़ तो मतलब कुरान से जो इंसान की सबसे पहले खुद को सबस्क्राइब नहीं है नहीं पहले तो बात देखो एक अपना आदब से बात करना चाहिए था जितना सवाल है उत्रा जवाब उससे आगे का नहीं ओके इसका कोई तालूक नियाज़ बनाने का राइट अब बिल्कुल नहीं है एतरी हो जबर्लश धन्यवादा आपका तो फिर आपकी यह हुज़त कैसे है यह हुज़त को एक्सलें करें कि आपने जो हुज़त बनाने क चाहे आठाजा दसज़त साल पुराना रेकोड मिले इंसान अपस में लाड़ते मारते कारते एक दूसरे को और अपनी मा को भी शादी करते किसी को भी निकाह करते कुछ भी करते कोई उससे रोल रोल के रेगुलिशन नहीं था जब से इसलाम आया तब से मजबूरी था जैसे कोई गलत रस्ता में जा रहा था उसको सही कर लिया ना बहुत सारे को दोनिया सब कुछ आला का है तो इसलम का तो फंड होई है यह जब दुनिया सब कुछ आलागा है ठीक है और ये सारे इंसान भी एक आदम से लेकर सब इतने हुआ है लेकिन आला का चैलेंज इवलीस और स्या और इंसान से तना तो कुछ गलत रस्ता में चले गाए शैथान की रस्ता में चले गाए ये सब्सक्राइब करेंगे ना चाया करो स्टेवेस साइंस पर अबात इसलाम का समझाने के लिए तुछ आप बलना पड़ता है ये कुरान की चोटी से आयात के लिए तस्फिर दस मिनिट अरे ब्रेक लगाओ ना यार फ्री तिंकर ब्रेक लगाओ थोड़ा जी जी आचे मापी जाता हो कि बलो साघ्य दुनिया अल्ला का है राइं हां हो कि मुझे स्टाम पेपर दिखाते हो कहां प्रेली शेम अल्ला का ने इसका स्टाम पेपर कहां अपने नाम करवाया तो कि यह कुरान तो अल्ला की तरफ से आये बाई यह तु कौप से यह दुनिया बनने से पहले कुरान लुह मफ़ोज में बना करा ता अल्रेडी अरे यार रेलाक्स यार सुना कर यार बलो ना बलो ना बाई तुने तुने जब इस्लामिक कंट्री में अपने लिए जमीन खरीद और मैं अल्ला को पैसे दे के जमीन खरीदू एक पार्ट है इस दुनिया में किसी भी जगा डुबाई में चले जाओ तो मैं अल्ला की बंदा हो आपको जमीन देगा फ्री में अच्छा देगा ना लेकिन ओ अल्ला की कुरान को मनने वाला बश्या है ना मतलब ये बोलना ये चाह रहा है कि वहाँ पे अल्ला की जमीन जो डुबाई है वहाँ पे तुम कुछ खरीदोगे तो वो बाजशाब पैसा लेगा और वो उपर पहुंचाएगा पैसा कोई एक निजाम है अगर पुरे दुनिया में खालिफात हो का हुकूमत हो जाता इसलाम का तो आपको जहां भी एमान वाले को जमीन मिलता घर बनने के लिए अगर आप सिटी जैन हाकी नागरी को तो आपको फ्री में मिलेगा जमीन एक मैं दुबाई में पैदा भी हो जाता हूं क्या मैं दुबाई का सिटीजन बन सकूंगा अगर्फ यह तो उसका गवर्मेंन का क्या रूले उसी सबसे होना पड़ेगा अगर मुसलमान भी ठुले हो गए तो इस वहाँ पर पैदा भी क्यों नहीं हो जाओं वहां का सिटीजन नहीं बन सकता वहां पर जमीन नहीं खरीज सकता मैं लीस कर सकता हूं सो साल के लिए खर मैं इंडिया में जाके इंडिया का सिटीजन भी बन सकता हूं मैं इंडिया में जाके इंडिया में जमीन भी खरीज सकता हूं लेकिन दुबई में जाके सोदी अरेविया में जाके ना तो मैं उनका कभी सिटीजन हो सकता हूं ना मैं कभी वहां पर अपने नाम की जमीन खर कोई दुनिया का शक्स बड़े से बड़ा स्कॉलर बड़े से बड़ा आलम वहां जाके अपने लिए जमीन नहीं खरी वहां की बिल्द भी नहीं है तो कुन सी पक्वास करते हैं यहां पे आकर तुम लोग सो काल्ड फ्री तिंकर हो दुर्फ टेम हो तुम लोगी तिंकिंग क के ऊपर के तुम लोगодар इसलैम है कि इस्षाल वाई विलख रफेंस बात है बिलकुल शहीं बात है बिलकुल सहीं बात है अनुका थाBut नहीं देंगे हमारी एंडिया में दको साथ आट इस्टेडेशा है जहां पे बाहर की लोग जो में नहीं किसे कहते हैं कि वहां की पैदाई सुनका मतलब पहले से यहां से चले आ रहा है यह लोग वहां की चला जाओं और मेरा एक बच्चा पैदा हुए जो वहां पहीं पैदा हुए क्या वहां का सिटिजन है कि बाई हमारे इंडिया की मोदी जी अगोर नागालेंड चले जाएंगे जमीन नहीं करिद पाएंगे वहां की रूल अलगे मेरे बात का जवाब दो मैं एक मुझे जाओं और मेरी मुझे नहीं दे सकते क्योंकि मैं वहां का पैदा नहीं हुए प्योर मेरी अलाद अगर पैदा होगी तो वहां की प्योर सटिजन होगी न तो क्या वहां पे लेंड खृत सकती है वहां की स्टिजन बं सकती है वहां पैदा हो के इस वकत आदे जदा पाकिस्तान दुबाई का होता है आदे जदा इंडिया दुबाई होता हुआ दुबाई में जाते हैं काम करते हैं कभी इसे नहीं नहीं देते हैं बिल्कुल नहीं देते हैं आप अब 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 बिसनस नहीं कर सकते इन से पूचें कि इस्लाम का गोल्डन एरा कौन सा है अरे भाई फिर कैसे इट स्टार्ट कैसे फिर कैसे इट स्टार्ट कर वाद होगे मौम्मध भाई आप उन सेटरर्ट कौनस सेट वाईन करा गोल्डन एक ड्ममध